11 बच्चो नमस्कार हिंदी कख्षा में आप सबका स्वागत है आज की कख्षा में हम F.A.1 मौडल पेपर को फ्रैक्टिस करेंगे ठीक है बच्चो देखिए बच्चो यह है आपका मौडल पेपर परस्ट में में लिखा गया है सही उत्तर चुनिये यहां पर प्रश्ण है हर एक प्रश्ण के चार आप्षन है आपको सही आप्षन को चुनना है ठीक है बच्चो जहां पर मैंने अंडरलेन करके टिक लगाया है वो है सही जवाब हम शुरू करें प्रश्ण एक जण्डाव उंचा डैश आप्षन सार शीज जुकाए आओ इसको रहे हमारा शान बढ़ाए सही उत्तर है रहे हमारा जण्डाव उंचा रहे हमारा उखी ना प्रश्ण दो जण्गण मन का डैश आप्षन सार बढ़ते जाए गाना गाए शान बढ़ाए शीज जुकाए सही उत्तर है गाना गाए जण्गण मन का गाना गाए ठीक है बच्चो प्रश्ण तीन इस जण्डे की डैश आप्षन सार गाना गाए रहे हमारा शान सही उत्तर है शान बढ़ाए इस जंडे की शान बढ़ाए प्रशन चार तीन रंग का डाश आप्शन सार तिरंगा उन्चा शीष जंडा सही उत्तर है तिरंगा तीन रंग का तिरंगा प्रश्न पांच ध्वज का अर्थ क्या है? प्रश्न पांच ध्वज का अर्थ क्या है? आप्शन सार उपर सेर जंडा द्वज सही उत्तर है जंडा ध्वज का अर्थ क्या है? ध्वज का अर्थ है जंडा ठीक है बच्चू? अब है प्रश्निच्ष जुकना इसका विलोम शब्द विलोम शब्द का मतलब है आपोसिट वर्ड जुकना इसका विलोम शब्द डैश अप्शन सार जुकना मिलना बढ़ना उठना सही उत्तर है उठना जुकना इसका विलोम शब्द है उठना नमबर साथ हमारा जंडा डैश रंग का है आप्शन सार चार तीन पांच दो सही उत्तर है तीन हमारा जंडा तीन रंग का है प्रश्न आठ स्थम्ब के नीचे डैश लिखा है आप्शनस आर जन गन मन सारे जहां से अच्छा सत्यमेव जयते जंडा उनचा Right option is सत्यमेव जयते, स्तंब के नीचे सत्यमेव जयते लिखा है ठीके बच्चों, प्रश्न नो, जन गण मन हमारा ड्याश है Options are, नारा, संगीत, भजन, रास्ट्रोगीत Right option is, रास्ट्रोगीत, जन गण मन हमारा रास्ट्रोगीत है ठीके बच्चों, प्रश्न दस, हमारे जन्डे के बीच में ड्याश है आप्शन सार, चक्र, शेर, बाग, हाती सही option है, चक्र, हमारे जन्डे के बीच में चक्र है प्रश्न ग्यारा, हमें जन्डे की ड्याश बढ़ानी चाहिए आप्शन सार, शक्ति, शान, धन, गवरो सही option है, शान, हमें जन्डे की शान बढ़ानी चाहिए प्रश्न बारा, हमारे देश का नाम क्या है आप्शन सार, बेंगलूरू, कनाटक, भारत, दिल्ली रवाइट आप्शन इस, भारत, हमारे देश का नाम है भारत प्रश्न तेरा, हमारे जन्डे में कितने रंग है आप्शन सार, छे, चार, एक, तीन रवाइट आप्शन इस, तीन, हमारे जन्डे में तीन रंग है कितने रंग हैं बच्चों, तीन रंग है प्रश्ण चोदा इस कविता में कोन सा गाना गाने को कहा गया है ध्यान से सुनियेगा इस कविता में कोन सा गाना गाने को कहा गया है आप्शन सार जन गन मन, ध्वज गीर, भक्ती गीर, सिनिमा गीर Right option is जனगनमन, इस कविता में जनगनमन गानागाने को कहा गया है प्रश्ण पंद्रा, रंगपा कहान जा रहा था? प्रश्न पंद्रा क्या है बच्चों, रंगपा कहान जा रहा था? option सार, शोलापुर, कानपुर, बंड्ीपुर, नागपुर रउइट अप्षन इस बंडिपूर, रंगपा बंडिपूर जा रहा था प्रश्ना फ oppose Ici, लो», हाती के दान किसने मांगे option इस ने मांगे रउइट आप्षान सार्ढ दूकान दार, रंगपा, शेर, अज़नभी The right option is दुकांदार. हाती के दान दुकांदार ने मांगे. हाती के दान किस ने मांगे बच्चों? दुकांदार ने मांगे. प्रश्ण 17. हाती ने रंगपा को क्या दिया? फ्रश्न क्या है, हाती ने रंगपपा को क्या दिया options are, सोना, चान्दी, पीतल, दान्त The right option is, दान्त हाती ने रंगपपा को दान्त दिया ठीके बजो, अगला सवाल है अथारा, प्रश्न नमबर अथारा तुम डरो, डश options are, नहीं, डरो, मत हाँ, right option is मत, तुम डरो मत प्रश्न 19, तुम मेरे साथ डैश options हार, चलो, नहीं चलो, बढ़ो, नहीं बढ़ो right option is, चलो, तुम मेरे साथ चलो प्रश्न 20, रंगपा ने हाती को डैश दिया options हार, पैसा, धन्यवाद, रुपिया, फल रंगपा ने हाती को डैश दिया right option is, धन्यवाद, रंगपा ने हाती को धन्यवाद दिया प्रश्न 21, मुझे डैश की बड़ी जरूरत है options हार, घर, अनाच, पैसों, दान्त right option is, पैसों, मुझे पैसों की बड़ी जरूरत है प्रश्न 22, हाती ने लाल लाल दियाश दिखाई options हार, आंखे, दान्त, मुझे, सूंड right option is, आंखे, हाती ने लाल लाल आंखे दिखाई प्रश्न 23, रात, इसका विलोम शब्द, डैश, options हार, ऊपर, देना, सुंदर, दिन रात, इसका विलोम शब्द है, दिन the right option is, दिन, रात, इसका विलोम शब्द है, दिन ठीक है बच्चों, next, दोभी स्वाम प्रश्न है, चीज, चीज का अन्यवचन रूप है, डैश, चीज, चीजों, चीज, चीजे, right option is, चीजे, चीज इसका अन्यवचन रूप है, चीजे, प्रश्न 25, दान्त, अन्यवचन रूप लिखे, अन्य रूप है, दान्त, इसका अ अन्य रूप है डाश आप्षन सार दान्तों दान्त दाते राइट आप्षन इस दान्त का अन्य वच्छन रूप होता है दान्त बच्चों ठीके प्रश्न 26 25 प्रश्ट ये कवरबार पढ़ती हूं दांत इसका अन्यवचन रूप हमको यहां पे लिकना है दांत का अन्यवचन रूप होता है दांत ही होता है बचो ठीके धान दीजियेगा Please don't get confused दांत इसका अन्यवचन रूप है दांत ही होता है ठीके बचो प्रश्ण 26 बयानक यह क्या है शब्द बयानक इसका सही शब्द रूप हमको लिखना है मने के शुद्ध रूप लिखना है आप्शन सार भयानक भियानक भायानक भयानक इसमें से सही उत्तर है आप्शन नमबर एक भयानक ठीक है बच्चों बयानक इसका शुद्ध रूप है 27 प्रशन है कलांजली यह किसका नाम है ध्यान से सुनिएगा कलांजली किसका नाम है आप्शन सार पार्क, दुकान, मैदान, जंगल Right option is 27 प्रशन है कलांजली यह किसका नाम है आप्शन सार पार्क, दुकान, मैदान, जंगल सही उत्तर है दुकान कलांजली दुकान का नाम है प्रशन 28 लालच, डैश बला है आप्शन सार बुरी, अच्छी, कठीन, सरल Right option is बुरी, लालच, बुरी बला है प्रशन 29 जरूरत शब्द का समान अर्थवाला शब्द डैश है क्या है बचो, जरूरत शब्द का समान अर्थवाला शब्द डैश आप्शन सार रास्ता, राह, जरूरत, अवश्यक्ता सही उत्तर है अवश्यक्ता जरूरत का मतलब है अवश्यक्ता ठीक है बचो जरूरा शब्द का समान अर्थवाला शब्द है अवस्यक्ता तीस्वाम प्रस्ण है हाती ने रंगपा को अपनी डैश पर बिठा कर बंडी पुर पहुंचाया options है पीट, सिर, पीट, पीट सही उतर है पीट, हाती ने रंगपा को अपनी पीट पर बिठाकर बंडी पुर पहुंचाया अगला प्रशन है इकति स्वाम प्रशन, रंगपाने कुछ सुंदर ड्याश खरीदे आप्षन सार गुडिया, गुड़ा, खिलोन, खिलोने रंगपाने कुछ सुन्दर खिलोने खरीदे सही option है खिलोने 32 प्रश्ण है पुराना इसका विलोम शब्द डैश options are नया, नया, सुन्दर, पास options को ध्यान से देखियेगा ओके ना, confused मत हो ये, सही उत्तर को चुनिये right option is नया पुराना इसका विलोम शब्द है नया प्रश्ण 33 अशोख चक्र में डैश तीलिया है options are 20, 30, 14, 24 right option is 24 अशोख चक्र में 24 तीलिया है 34 प्रश्ण अशोख स्थम्ब पर डैश मुखो वाला सिम्म है options are 4, 3, 5, 8 right option is 4 अशोख स्थम्ब पर चार मुखो वाला सिम्म है 35 स्वाम प्रश्ण डैश हमारा रास्ट्रिया प्राणी है options are शेर, हाती, बाग, चीता right option is बाग बाग हमारा रास्ट्रिया प्राणी है चती स्वाम प्रश्ण डैश हमारा रास्ट्रिया पक्षी है options are कोयल, कबूतर, मोर, मोर्नी right option is मोर, मोर हमारा रास्ट्रिया पक्षी है 37 प्रश्ण डैश हमारा रास्ट्रिया प्राणी है options are बुलाब, सूरज मुखी, सोन चमपा, कमल right option is कमल, कमल हमारा रास्ट्रिया प्राणी है प्रश्ण 38 राश्ट्रोगीत जनगन मन के कवी डैश है क्या है बच्चों, ध्यान से सुनिएगा राश्ट्रोगीत जनगन मन के कवी डैश है options are रभींद्रनात ठाकूर, गांधी जी, सुवास्चंद्र बोस, अंबेटकर right option is रभींद्रनात ठाकूर, राश्ट्रगीत जनगन मन के कवी रभींद्रनात ठाकूर जी है ठीक है बच्चों, नेक्स्ट प्रश्ण 49 प्रश्ण है, आपकी हिंदी पुस्तक का नाम क्या है, प्रश्ण क्या है, आपकी हिंदी पुस्तक का नाम क्या है, आप्शन सार, हिंदी सरिता, हिंदी सुमन, हिंदी भाषा, प्यारी किताब, वाइट आप्शन इस, हिंदी सुमन, प्रश्न चालीस अशोग चक्र डैश का प्रतीक है आप्षन सार उन्नती शान प्रगती शान्ती वाइट आप्षन इस प्रगती अशोग चक्र प्रगती का प्रतीक है प्यारे बच्चों एक बार हम फिर से इनको पुनरावरतन करेंगे एक बार आप ध्यान से सुन लीजिएगा ठीके बच्चों जैसे मैंने पढ़ाया हर सवाल का चार आप्षन होता है आपको रैट आप्षन को चूस करना है ठीके जंडा उन्चा रहे हमारा जनगन मन का गाना गाये इस जंडे की शान बढ़ाये तीन रंग का तिरंगा ध्वज का आर्थ क्या है जंडा ध्वज का आर्थ है जंडा जुकना इसका विलोम शब्द उठना हमारा जंडा तीन रंग का है संब के नीचे सत्यमेव जयते लिखा है जनगन मन हमारा रास्टरगीद है हमारे जंडे की बीच में चक्र है हमें जंडे की शान बढ़ानी चाहिए हमारे देश का नाम क्या है प्यारे बचो एक और बार पढ़ेंगे जंडा उँचा रहे हमारा जंगन मन का गाना गाए ध्यान दीजिए इस जंडे की शान बढ़ाए तीन रंग का तिरंगा बज का अर्थ क्या है उतर है जंडा जुकना इसका विलोम शब्द डैश जुकना इसका विलोम शब्द उठना जुकना उठना हमारा जंडा डैश रंग का है हमारा जंडा तीन रंग का है स्थम्ब के नीचे डैश लिखा है संब के नीचे सत्यमेवजैते लिखा है जनगन मन हमारा रस्ट्र गीत है हमारे जंडे की बीच में चुक्र है हमें जंडे की शान बढ़ानी चाहिए हमारे देश का नाम है भारत भारत हमारे देश का नाम है हमारे जंडे में कितने रंग है हमारे जंडे में तीन रंग है इस कविता में कौन सा गाना गाने को कहा गया है इस कविता में जनगन मन का गाना गाने को कहा गया है रंगपा कहां जा रहा था? रंगपा बंडीपूर जा रहा था हाती के दान किसने मांगे? हाती के दान दुकानदार ने मांगे हाती ने रंगपा को क्या दिया? हाती ने रंगपा को दांत दिया तुम डरो मत तुम मेरे साथ चलो तुम मेरे साथ चलो, रंगपा ने हाती को धन्यवाद दिया मुझे डैश की बड़ी जरूरत है, मुझे पैसों की बड़ी जरूरत है हाती ने लाल लाल आंखें दिखाई, रात इसका विलोम शब्द है, दिन चीज, चीज का अन्यवचन रूप है डैश, चीज का अन्यवचन रूप है चीजें दान्त, अन्यवचन रूप है दान्त, दान्त का अन्यवचन रूप दान्त ही होता है बयानक, इसका सही शब्द है भयानक, कलांजली यह किसका नाम है, कलांजली दुकान का नाम है लालच डैश बला है लालच बुरी बला है जरूरत शब्द का समान अर्थ वाला शब्द डैश जरूरत शब्द का समान वाला शब्द है अवश्यक्ता हाती ने रंगपा को अपनी डैश पर बिठा कर बंडी पुर पहुंचाया रंगपा ने कुछ सुन्दर डैश खरीदे रंगपा ने कुछ सुन्दर खिलो ने खरीदे खिलो ने पुराना इसका विलोम शब्द डैश पुराना इसका विलोम शब्द है नया अशोक चक्र में डाश तीलिया है अशोक चक्र में 24 तीलिया है अशोक स्थम्ब पर डाश मुखो वाला सिम्ब है अशोक स्थम्ब पर चार मुखो वाला सिम्ब है डाश हमारा रास्ट्रिया प्राणी है बाग हमारा रास्ट्रिया प्राणी है डाश हमारा रास्ट्रिया प्राणी है डाश हमारा रास्ट्रिया प्राणी है डाश हमारा रास्ट्रिय पूल है कमल हमारा रास्ट्रिय पूल है रास्ट्रगीत जन्गन मन के कवी रवींद्रनात ठाकूर है ठीक है बच्चों, आपकी हिंदी पुस्तक का नाम क्या है? आपकी हिंदी पुस्तक का नाम क्या है? हिंदी सुमन अशोक चक्र डैश का प्रतीक है अशोक चक्र प्रगती का प्रतीक है प्यारे बच्चो यह ता हमारा F.A.1 model paper ठीक है बच्चो आप इस वीडियो को ध्यान से सुनिएगा और questions को समझने की कोशिश कीजिए options नीचे है तो options को ठीक से देखिए फिर उसके बाद उसको टिक कीजिए यह है आपका F.A.1 model paper है आप इसको अच्छे से practice कीजिएगा